बच्चों, अभी हम बात कर रहे थे भारत में नियोजन की। तो हमने देखा भारत में जो नियोजन है वो योजना आयोग के द्वारा पंचवर्षीय योजनाओं के माध्यम से नियोजन जो है वो किया जाता है। और अब जो बारहवीं पंचवर्षीय योजना चल रही थी उसके बाद से योजना आयोग का स्थान जो है वो 1 जनवरी 2015 से नीति आयोग ने ले लिया। अब ये नियोजन की जब हम बात कर रहे हैं और हमने देखा कि जो भी हम PLANNING या योजना तैयार करते हैं तो हमारे पास जितने भी संसाधन उपलब्ध हैं उन सभी का उपयोग करते हुए हम अपने विकास के लक्ष्य को प्राप्त करने की बात करते हैं। तो संसाधनों का उपयोग भी, एक तो हमने देखा था कि संसाधन जो हैं वो सभी जगह समान रूप से वितरित नहीं हैं। इनका वितरण या इनकी जो उपलब्धता है ये अलग-अलग मात्रा में सभी जगहों पर मिलती है। और दूसरी चीज़ ये है कि इन संसाधनों की उपलब्धता भी अपर्याप्त मात्रा में है। तो हमारा ये उत्तरदायित्व तो बनता है कि हम इन संसाधनों का जो उपयोग है वो इनके संरक्षण को रखते हुए भविष्य में जो आने वाली पीढ़ियां हैं उनके लिए भी इन्हें संरक्षित रखते हुए हम इसका विकास करें या इनका उपयोग करें। तो इसी संदर्भ में हम बात करते हैं कि भारत में सतत पोषणीय विकास, हमने नियोजन की बात करी, अब हम देखते हैं सतत पोषणीय विकास या हम जिसे sustainable development भी कहते हैं। सतत पोषणीय विकास की जब हम बात करते हैं तो हम देखते हैं कि अभी हमने देखा कि संसाधन जो हैं वो सीमित मात्रा में हैं, असीमित नहीं हैं। और जब हम इनका उपयोग कर रहे हैं और हम बात करते हैं कि हम निरंतर जो है आर्थिक विकास की दशा को प्राप्त कर रहे हैं और इसके लिए हम इन संसाधनों का दोहन कर रहे हैं या शोषण कर रहे हैं, और जब हम इनका दोहन या शोषण कर रहे हैं तब हम अपने पर्यावरण को ताक पर रखकर इनका विदोहन कर रहे हैं। तो जब तक हम अपने संसाधनों का संरक्षण करते हुए इनका दोहन नहीं करते तब तक हम अपनी भविष्य में आने वाली पीढ़ियों के लिए इसका संरक्षण नहीं कर सकते। तो हम देखते हैं कि जो सतत पोषणीय विकास है इसके अंतर्गत पर्यावरण को जो विपरीत से, मतलब हम जब संसाधनों का विदोहन कर रहे हैं तो इस चीज़ का प्रभाव जो है वो हमारे पर्यावरण पर विपरीत रूप में प्रभाव ना पड़े, उस पर्यावरण को नुकसान ना हो। तो पर्यावरण को विपरीत से प्रभावित ना करते हुए जब हम लोगों की आवश्यकताओं या उनकी ज़रूरतों को पूर्ति करने में सक्षम होते हैं तो इसी माध्यम से संसाधन विदोहन या विकास को हम सतत पोषणीय विकास कहते हैं। तो मुझे लगता है कि सतत पोषणीय विकास का तात्पर्य आप सभी को समझ में आ गया होगा। अब हम देखते हैं कि इस शब्द का या इस विचार की उत्पत्ति कब से हुई या लोगों के मन में ये विचार कैसे आया कि हम सतत पोषणीय विकास की ओर बढ़ें, सिर्फ विकास नहीं, सतत पोषणीय विकास की ओर बढ़ें। तो लगभग हम देखते हैं कि 1970 का जो दशक था उसमें पश्चिमी दुनिया में, है ना, मतलब पश्चिमी जो देश हैं वहाँ पर लगातार औद्योगिकरण जो है विकास की दशा को प्राप्त करने के लिए औद्योगिकरण और नगरीकरण जो है वो लगातार अपनी चरम सीमा पर था। तो इस औद्योगिकरण और नगरीकरण के कारण इन, इसके जो दुष्परिणाम थे या इसका जो दुष्परिणाम है वो हमारे पर्यावरण पर पड़ा या पड़ रहा था। उस समय ये देखा गया कि पर्यावरण से संबंधित जितनी भी समस्याएं जो उत्पन्न हो रही हैं इसके लिए लोगों में जागरूकता का होना बहुत आवश्यक है और लोगों को जागरूक करते हुए या हम अपने पर्यावरण को बिना नुकसान पहुंचाए हुए पर्यावरण को भी संरक्षित रखते हुए विकास की ओर बढ़ें। और इसी संदर्भ में जो ज, हमारी ज्वलंत पर्यावरणीय मुद्दे थे या समस्याएं थी तात्कालिक, इन मुद्दों पर विश्व समुदाय की चिंता बढ़ी और इस बढ़ती चिंता को ध्यान में रखकर संयुक्त राष्ट्र संघ या यूएनओ ने एक समिति जो है वो गठित की। और ये समिति हम देखते हैं विश्व पर्यावरण और विकास आयोग, या हम इसे बोलते हैं डब्ल्यू ई सी डी। इसकी स्थापना की यूएनओ या संयुक्त राष्ट्र संघ ने। और इस आयोग के जो आ, हम या ये कहें कि इसमें आ, सतत पोषणीय विकास का सर्वप्रथम प्रयोग ही इस आयोग में इसके जो अध्यक्ष थे W W E C D की जो प्रमुख थी नॉर्वे की प्रधानमंत्री, उनके द्वारा किया गया। और ये 1987 या 1987 में ब्रंट ब्रंटलैंड रिपोर्ट, ब्रंटलैंड जो अभी हमने बताया हमने बताया कि नॉर्वे की प्रधानमंत्री थी, उनकी अध्यक्षता में ये जो समिति ने रिपोर्ट प्रस्तुत की और इसका नाम था our common future. Our common future में ब्रंटलैंड रिपोर्ट ने ये जो आ, इस समिति ने जो रिपोर्ट प्रस्तुत की उसमें सबसे पहले सतत पोषणीय विकास आ, का शब्द का जो है प्रयोग किया गया।
अब इसका अर्थ हम एक बार में समझ लेते हैं, या इस रिपोर्ट में इस सतत पोषणीय विकास का जो तात्पर्य बताया गया, समझाया गया, उसका आ, इस संदर्भ में सतत पोषणीय विकास का अर्थ होता है, यह एक ऐसा विकास है जिसमें वर्तमान पीढ़ी जो है वो अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति इस प्रकार करती है कि भविष्य की पीढ़ियों को भी आ, उसका नुकसान ना हो। भविष्य की पीढ़ियों को उसका नुकसान ना हो मतलब कि जो संसाधन है वो ऐसा ना हो कि आने वाली पीढ़ियों या भविष्य की पीढ़ियों के लिए वो संसाधन समाप्त प्राय हो जाएं। उनके लिए बचा कर रखते हुए वर्तमान में हम अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति करें। और साथ ही साथ इस बात का भी ध्यान रखें कि हमारी जो पारिस्थितिकी है उसका संतुलन ना बिगड़े, पर्यावरण को किसी भी प्रकार का नुकसान ना हो। क्योंकि ये तो बात है कि हम जो भी आर्थिक विकास से संबंधित कार्य करते हैं, चाहे हम औद्योगिकरण, नगरीकरण की बात करें या बढ़ती हुई जनसंख्या का जो दबाव है, जो कृषि भूमि और आवासीय भूमि किसी भी प्रकार की भूमि पर पड़ रहा है और उनके बढ़ती जनसंख्या के आवश्यकताओं की पूर्ति करना भी अनिवार्य है। तो इन सभी के कारण आ, इनके बीच मतलब हम पर्यावरण या जनसंख्या और इसमें जितने भी जीव जंतु जो मिल रहे हैं इनके बीच का बैलेंस जो है वो बिगड़ रहा है। तो इस बैलेंस को, इस संतुलन को बनाए रखते हुए हम विकास की गति को या विकास की अवस्था को प्राप्त करें। अब ये देखा जा रहा है कि इस सतत पोषणीय विकास के संदर्भ में और दो अन्य पुस्तकें जो हैं, हाँ, वो आई और उसमें इस संदर्भ में बात की गई। तो इसमें पहला था द पॉपुलेशन बम, और आ, इस द पॉपुलेशन बम को लिखा 1968 में एहरलिच ने, और दूसरी पुस्तक थी द लिमिट टू ग्रोथ, ये 1972 में लिखा मिडोस ने। तो अवर कॉमन फ्यूचर जो उस आ, समिति ने रिपोर्ट या आयोग ने जो रिपोर्ट प्रस्तुत की थी, उसके अलावा ये दो अन्य पुस्तकें भी थी जिसमें सतत पोषणीय विकास के संदर्भ में बात की गई थी। अब हम देखते हैं कि इसी संदर्भ में सतत पोषणीय विकास की जब हम बात कर रहे हैं तो इसका एक केस स्टडी या आ, केस अध्ययन की हम बात करते हैं। किसी एक आ, एक मॉडल रखते हुए हम कह रहे हैं कि इसके संदर्भ में हम सतत पोषणीय विकास कैसे कर सकते हैं। तो इसी संदर्भ में हम बात करते हैं इंदिरा गांधी कमान नहर क्षेत्र। और हमने देखा था कि जब हम प्रादेशिक नियोजन की बात कर रहे थे तो उसमें हमने उसके चार पार्ट देखे थे, जिसके अंतर्गत सूखा प्रभावित विकास क्षेत्र कार्यक्रम, जनजातीय विकास क्षेत्र कार्यक्रम और उसी में ये एक पॉइंट था आ, कमांड क्षेत्र विकास कार्यक्रम। और इस कमांड क्षेत्र विकास कार्यक्रम के अंतर्गत आज हम बात करेंगे इंदिरा गांधी कमांड नहर कार्यक्रम पर। इंदिरा गांधी कमांड नहर का पुराना नाम राजस्थान नहर था, या तब इसे राजस्थान नहर के नाम से जानते थे। आप इस मानचित्र में बहुत अच्छी तरह से देख पा रहे होंगे कि जो इंदिरा गांधी नहर है ये आपके सतलज और व्यास नदियों के संगम पर एक बांध का निर्माण किया गया है और इस बांध का नाम या जो सतलज और व्यास नदियों के संगम संगम पर ये जो बांध बनाया गया है इसका नाम है हरिके बैराज। और इसी बैराज से या इस बांध से एक नहर जो है निकाली गई है जिसे इंदिरा गांधी नहर के नाम से जाना जाता है। इसका पुराना नाम जैसा हमने कहा कि राजस्थान नहर था। इसके जनक इंजीनियर थे एक कंवर सेन। इन्होंने 1948 में आ, इसकी आ, हम ये कह सकते हैं कि इसकी एक संकल्पना लेके आई या उनके मन में विचार आया और इन आ, उन्होंने ही इसके निर्माण आ, में योगदान दिया। इसके बाद हम देखते हैं कि ये परि जब ये नहर बनाई गई बनकर आ, उस नहर की जो परियोजना है इंदिरा गांधी कमान नहर परियोजना जो है वो 31 मार्च उन्नीस में शुरू की गई। तो ये परियोजना मतलब बनकर तैयार हो गई और इसमें से सिंचाई का जो कार्य है या इस नहर के माध्यम से पानी का उपयोग जो है वो तब से ही शुरू हो गया। अब हमने देखा कि इसकी उत्पत्ति स्थल ही है हरिके बैराज, जो सतलज और व्यास नदियों के संगम पर स्थित है। अब थोड़ा आप ध्यान देंगे इसी मानचित्र पर, जहाँ से ये नहर निकली हुई है वहाँ पर अलग-अलग वितरिकाएं जो हैं, मतलब उसकी इस नहर की छोटी बड़ी अलग-अलग शाखाएं जो हैं इस नहर के माध्यम से निकाली गई हैं और इन्हें ही हम वितरिकाएं कहते हैं। तो इन वितरिकाओं की जो कुल लंबाई है वो 9060 किलोमीटर है, 9060 किलोमीटर।
अब इनके माध्यम से जो सिंचाई की जाती है तो कुल सिंचित क्षेत्र 19.63 लाख हेक्टेयर क्षेत्र में इस नहर के माध्यम से और इसकी वितरिकाओं के माध्यम से सिंचाई का कार्य किया जाता है। फिर हम देखें कि ये जो नहर बनाई गई इंदिरा गांधी नहर, इसका निर्माण दो चरणों में पूरा हुआ है। एक साथ नौ हज़ार साठ वर्ग किलोमीटर, एक साथ 9060 किलोमीटर नहर का निर्माण एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट था और हमें पता है कि ये इंदिरा गांधी नहर जो है वो सिर्फ भारत में ही नहीं पूरे विश्व में एक सबसे बड़ा या एक महत्वपूर्ण नहर तंत्र है। तो ये कोई सड़क तो है नहीं कि भाई सड़क का निर्माण करना तो, तो भी आ, सरल है, लेकिन नहर के निर्माण के लिए कितनी अधिक गहराई तक खुदाई करना पड़ रहा है, कितने आ, किस स्थान से उसके आ, उसे होकर गुजरना है, ये बहुत सारी बातें जो हैं वो इम्पोर्टेंस रखती हैं। तो इसी के अंतर्गत हम देखते हैं कि दो चरणों में इस नहर का निर्माण कार्य जो है वो पूरा किया गया। प्रथम चरण में हम देखते हैं इस नहर का या राजस्थान का जो उत्तरी हिस्सा था, जिसमें हनुमानगढ़ है, गंगानगर है और बीकानेर का बीकानेर का उत्तरी हिस्सा इसके अंतर्गत आता है। तो ये प्रथम चरण में इसके अंतर्गत नहर का निर्माण किया गया और प्रथम चरण में ही जो सिंचित क्षेत्र है, हम कहें कि 5.53 लाख हेक्टेयर में प्रथम चरण के माध्यम से निर्मित नहर से सिंचाई का कार्य या उतने क्षेत्र को सिंचित किया जाता था, सिंचित किया जाता है। और प्रथम चरण में जो नहर का निर्माण किया गया उसमें 1960 के दशक 1960 के दशक से सिंचाई का कार्य जो है वो शुरू कर लिया गया। अब दूसरा चरण हम देखते हैं। इस नहर का दूसरा चरण था, इस इसके अंतर्गत इस नहर के मतलब हम कहें राजस्थान के दक्षिणी हिस्से के अंतर्गत बीकानेर, जैसलमेर, जोधपुर, नागौर और चूरू, ये जो क्षेत्र हैं ये दूसरे चरण के अंतर्गत आते हैं जो इस नहर से प्रभावित थे। अब यहाँ पर सिंचित क्षेत्र जो है दूसरे चरण के अंतर्गत 14.10 लाख, चौदह दशमलव एक शून्य लाख हेक्टेयर जो है दूसरे चरण से जो क्षेत्र सिंचित होता है, इतने क्षेत्रफल को सिंचित किया जाता है। और 1980 के दशक से दूसरे चरण का जो निर्माण हुआ उससे सिंचाई का कार्य जो है वो शुरू हो गया। तो हमने देखा प्रथम चरण में 1960 के दशक से शुरुआत हुई सिंचाई की और दूसरे चरण में 1980 के दशक में, मतलब लगभग 20 साल का अंतराल हो गया। और वो हमने बात ही की कि इतने लंबे या इतने बड़े नहर तंत्र का निर्माण करना था तो उसमें समय लगना जो है वो लाजमी है। अब हम देखते हैं कि ये जो नहर, यहाँ पर एक ध्यान देने वाली बात और है, क्योंकि इससे छोटे प्रश्न भी आपसे बोर्ड परीक्षा में पूछे जा सकते हैं। थोड़ा मानचित्र पर आप ध्यान देंगे, ये जो इंदिरा गांधी नहर निकाली गई है, इसके दो हिस्से, हम राइट साइड की बात करें और लेफ्ट साइड, दायां हिस्सा और बायां हिस्सा। तो इस नहर का जो दायां हिस्सा है वहाँ पर जो वितरिकाएं निकाली गई हैं, जो शाखाएं निकाली गई हैं, वहाँ पर चूँकि उस पानी के अनुरूप उस क्षेत्र में ढाल है, तो यहाँ पर जो बहाव है वो ढाल के अनुरूप बहाव होता है। लेकिन हम बाएं साइड में देखें तो बायां साइड जो है वो थोड़ा ऊबड़ खाबड़ भी है और ऊपर उठा हुआ हिस्सा है। हाँ, मतलब हम कहें कि इसका ढाल जो है, जो नहर निकाली गई है उस आ, वो ढाल जो है उस पानी के अपोजिट साइड में है। तो क्या करना पड़ता है, आप यहाँ पर इसे और बहुत अच्छी तरह से देख पा रहे होंगे कि हमें ढाल के विपरीत जब पानी का प्रवाह करना है, ढाल जो है वो निचले हिस्से में है और निचले हिस्से में पानी भराव है और उससे हमें ऊपरी हिस्से में पानी का प्रवाह करना है या पानी को भेजना है, तो आ, हमें लिफ्ट सिस्टम या हम कहें कि पंप के द्वारा जो है ये पानी को हम उस ऊपरी हिस्से में भेजेंगे। तो ठीक इसी प्रकार से आ, इस इंदिरा गांधी नहर के आ, नहर का जो बायां किनारा है, इस लेफ्ट साइड में जो पानी का या वितरिकाएं या जो नहर तंत्र निकाला गया है, इस नहर की जो शाखाएं निकाली गई हैं, वहाँ पर लिफ्ट लिफ्ट सिस्टम के माध्यम से पानी का प्रवाह जो है वो कराया जाता है। इसमें एक और महत्वपूर्ण बात आपको ध्यान देनी होगी कि जो सत्तर प्रतिशत इस नहर के माध्यम से सिंचाई की जाती है वो इसके दाएं किनारे के जो वितरिकाएं हैं उनके माध्यम से की जाती है और लगभग 30 प्रतिशत जो सिंचाई है वो इसके बाएं किनारे की जो लिफ्ट नहरें बनाई गई हैं पंप के द्वारा यहाँ पर जो पानी को भेजा जाता है उसके माध्यम से सिंचाई की जाती है। अब ये जो लिफ्ट नहरें हैं, ये तो हमने देखा कि ये मुख्य नहर के बाएं किनारे पर हैं। अब यहाँ पर एक बात और ध्यान देने वाली है, ये जो इंदिरा गांधी नहर आप देख रहे हैं ये राजस्थान का जो थार मरुस्थल है, उससे समानांतर जो आपकी पाकिस्तान की सीमा रेखा है, रेड क्लिफ रेखा, इस सीमा के समानांतर ये नहर जो है वो प्रवाहित हो रही है। और हम ये कह सकते हैं कि इस पाकिस्तान की सीमा के लगभग 40 किलोमीटर की औसत दूरी पर इस नहर का निर्माण जो है वो किया गया है, या हम ये कहें कि ये इसके औसत 40 किलोमीटर की दूरी पर समानांतर रूप से प्रवाहित होते हैं। इसका मतलब ये है कि इस नहर से आप 40 किलोमीटर और आगे जाएँगे तो आप पाकिस्तान की सीमा में पहुँच जाएँगे। अब देखते हैं इस चरण दो के अंतर्गत जो नहर का निर्माण किया गया था, तो ये स्थान जो है, ये ये क्षेत्र जो है वो पूरा आ, आ, मतलब ऐसा क्षेत्र है जहाँ पर मरुस्थल ही मरुस्थल आपको नज़र आएगा। और यहाँ पर जब इस नहर का निर्माण किया गया तो ये वही स्थिति हो गई कि भाई पूरे रेगिस्तान में आपको एक छोटा सा जो पानी का सोर्स नज़र आता है, तो आप कल्पना कर सकते हैं कि वहाँ पर कितनी खुशी की लहर जो है वो दौड़ी होगी, क्योंकि पूरा रेगिस्तान दिख रहा है, पानी का कोई सोर्स नहीं है। और हम ये देखेंगे कि ये एक ऐसा क्षेत्र है जहाँ पर लगभग 50 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान जो है वो होता है, और इतना ज़्यादा तापमान और शुष्कता के कारण यहाँ पर जो बालू के टिब्बे आ, हम कह सकते हैं वो आपको दिखेंगे, और ये बालू के टिब्बे स्थानांतरित होते हुए आपको नज़र आएँगे, क्योंकि शुष्कता जो है वो यहाँ पर बहुत ज़्यादा थी। तो इस क्षेत्र में एक नहर का आ जाना वहाँ पर के लोगों के लिए निश्चित रूप से विकास के एक नए आयाम जो है वो लेकर आया था। अब अगर आपसे ये पूछ लिया जाए, इंदिरा गांधी नहर कमांड क्षेत्र, या हम इसे ही IGNP के नाम से भी जानते हैं, तो इस IGNP के सकारात्मक प्रभाव कौन से होंगे? और कोई भी चीज़ आती है तो उसका दोनों पहलू होता है, सकारात्मक भी और नकारात्मक भी। तो हम पहले इसके सकारात्मक या पॉजिटिव वे पर जाते हैं, तो इसमें देखते हैं कि इसके सकारात्मक जो प्रभाव हैं वो सबसे पहला हुआ कि वृक्षारोपण और चारागाह के विकास से जो पूरे पश्चिमी राजस्थान जो विशाल मरुस्थल था, वो भूमि जो है वो एक हरी भूमि, हरी भरी भूमि के रूप में विकसित हो गई। दूसरा इसमें हम देखते हैं कि जो वायु अपरदन था, हमने अभी बात की कि पूरा पश्चिमी राजस्थान में इतनी शुष्कता और तापमान बहुत अधिक होने के कारण एक विशाल मरुस्थल तो था ही, और यहाँ पर ये स्थिति देखने को मिलती थी कि जो बालू के टिब्बे हैं वो खिसकते हुए नजर आते थे। तो यहाँ पर वायु अपरदन जो है वो धीमा पड़ गया हम कह सकते हैं, या वायु अपरदन में कमी आने से, क्योंकि नहर के निर्माण से वहाँ पर की भूमि में नमी आ गई, शुष्कता में कमी आई, इसके कारण जो मरुस्थल का फैलाव है वो लगभग नियंत्रित हो गया। फिर हम देखते हैं कि सिंचाई क्षेत्र में विस्तार हुआ ही नहर के निर्माण से। तो सिंचाई क्षेत्र के विस्तार से जो बोया गया कृषि क्षेत्र है आ, मतलब कृषि भूमि में भी हम कहें कि विस्तार देखने को मिला। फिर सिंचाई से कृषि और पशुपालन दोनों के ही आ, मतलब कृषि उत्पादन में भी और पशु पशुपालन में भी बहुत अत्यधिक वृद्धि हुई। फिर यहाँ पर जो पारंपरिक रूप से फ़सलें उगाई जाती थी जिसमें आ, कम पानी की आवश्यकता होती थी जैसे कि चना हो गया बाजरा हो गया या ग्वार हो गया ये ऐसी फ़सलें हैं जिसमें आ, कम पानी में भी अधिक उत्पादन प्राप्त किया जा सकता था। तो ये एक पारंपरिक पारंपरिक तरीके से ही इनका उत्पादन किया जाता था या हम ये कहें कि इनके उत्पादन की ही प्रवृत्ति यहाँ पर देखने को मिलती थी। और इस नहर के निर्माण हो जाने से ये देखने को मिला कि अब इन फ़सलों का स्थान जो है वो गेहूँ, कपास, चावल और मूंगफली इन्होंने ले लिया या हम कहें इनके साथ साथ इन फ़सलों का उत्पादन भी यहाँ पर किया जाने लगा है। फिर अगला जो इसका सकारात्मक प्रभाव है वो ये है कि अकाल पर इस नहर के बन जाने से अकाल पर बहुत हद तक रोक लग गई है या इसे बहुत हद तक कम कर लिया गया है और लोगों की आय बढ़ गई है क्योंकि कृषि क्षेत्र में भी वृद्धि हुई है अलग अलग फ़सलों के क्षेत्रफल में वृद्धि हुई है, जिससे लोगों की आय भी बढ़ी है और लोगों की आय बढ़ी है, जिससे यहाँ के लोगों के जीवन स्तर में भी सुधार देखने को मिला है। अब ये तो हो गए इस इंदिरा गांधी नहर कमांड क्षेत्र या आईजीएनपी के सकारात्मक प्रभाव। अब इसका एक निगेटिव पॉइंट भी है या हम कहें नकारात्मक प्रभाव भी है, क्योंकि जो ये है कि इस नहर के बन जाने से यहाँ पर जल भराव जल भराव की जो समस्या है जिसे हम सेम भी कहते हैं, जल भराव की समस्या जो है वो उत्पन्न हो गई है और जिसके कारण यहाँ पर मृदा लवणता की समस्या भी देखने को मिलती है। तो ये हो गई आपके इंदिरा गांधी नहर कमांड क्षेत्र या आईजीएनपी। हाँ हमने देखा कि ये कब बनाया गया, किसने बनाया, है ना, कितने चरणों में इसका निर्माण कार्य जो है वो पूरा हुआ और हमने वितरिकाओं या नहर वितरिकाओं की बात की और इसमें जो इसका सिस्टम था, लिफ्ट सिस्टम के माध्यम से जो नहरों का पानी है वो अलग-अलग खेतों तक पहुंचाया जाता है।
इस संदर्भ में हमने बात की और इस कार्यक्रम के सकारात्मक और नकारात्मक दोनों पहलुओं पर हमने बात की। तो आपसे पूछा जा सकता है एक शॉर्ट नोट्स के रूप में कि इंदिरा गांधी नहर कमांड क्षेत्र के सकारात्मक प्रभाव बताइए या प्रभाव की चर्चा कीजिए। तो सिर्फ प्रभाव जब पूछेगा तो आपको सकारात्मक और नकारात्मक दोनों की बात करनी है, और जब आपसे सकारात्मक प्रभाव पूछा जाए तो आप सिर्फ सकारात्मक प्रभाव को बताएंगे। साथ ही एक शब्द या एक नंबर के क्वेश्चन में आपको पूछा जा सकता है कि इंदिरा गांधी नहर की लंबाई कितनी है, किसने बनाया है, है ना, या लिफ्ट नहरों के संबंध में भी आपसे बात की जा सकती है, प्रश्न जो है वो पूछे जा सकते हैं। तो इस तरीके से आपको अपने इस चैप्टर को तैयार करना है। अब हमने जो सतत पोषणीय विकास की बात की तो हम देखते हैं कि इसके अंतर्गत इंदिरा गांधी नहर कमांड क्षेत्र का हम केस स्टडी किए और इस केस अध्ययन के अंतर्गत हम देखते हैं कि इस नहर कमांड क्षेत्र के माध्यम से हम सतत पोषणीय विकास को किस प्रकार बढ़ावा दे सकते हैं, कौन-कौन से ऐसे उपाय हैं जिससे हम सतत पोषणीय विकास को बढ़ावा दें। तो इसके अंतर्गत पहला है जल प्रबंधन नीति को कठोरता से पालन करना चाहिए। मतलब ऐसा नहीं कि भाई जल उपलब्ध हो गया है तो हम उसे वेस्ट करते जाएं, उसका हम उचित प्रबंधन करते हुए जल प्रबंधन नीति का पालन करना चाहिए। दूसरा है कम पानी वाली फसलों को बढ़ावा देना चाहिए। मतलब ऐसा नहीं जिन फसलों को बहुत ज़्यादा पानी की आवश्यकता है, मतलब हम चावल ही चावल का उत्पादन करें, तो हमें ये कोशिश करनी चाहिए कि जिन फसलों में कम पानी की आवश्यकता होती है उन्हीं फसलों को हम अधिक से अधिक मात्रा में उगाएं और विशेष रूप से जो खट्टे फल होते हैं उनकी फसलों को हमें और अधिक लेना चाहिए। तीसरा है जो बहते हुए जल की हानि को रोकने के लिए उचित उपाय करने चाहिए। वेस्ट ना जाए उसकी हानि को रोकने के लिए हमें कुछ उपाय करने चाहिए, जैसे कि नालों को पक्का करना, भूमि विकास और उसके समतलन और वारबंदी। वारबंदी से हम ओसरा पद्धति भी कहते हैं। यहाँ पर आप मानचित्र में देख पा रहे होंगे, ये छोटे मिनी गेट हम इसे समझ सकते हैं वारबंदी का मतलब जहाँ से नहर निकाली जा रही है। तो ये चित्र से आपको स्पष्ट हो रहा होगा कि यहाँ पर वारबंदी पद्धति लगाई गई है। इसका मतलब ये हो रहा है कि नहर का पानी अगर आगे जा रहा है तो इस वारबंदी या मिनी गेट बनाकर हम इस पानी को यहीं पर रोक दें और वो आगे नहीं बढ़ पाता तो हम इससे दूसरे मतलब इसके राइट साइड और लेफ़्ट साइड के जो क्षेत्र हैं या वहाँ पर जिन खेतों को पानी की आवश्यकता है तो आगे जाने से रोककर हम इन खेतों में पानी की सप्लाई करें और जब यहाँ पर पानी की आवश्यकता पूरी हो जाती है तो हम इस फिर वारबंदी या इन मिनी गेट को खोल दें, जिससे ये नहर का पानी जो है वो आगे की तरफ़ बढ़ जाए और आगे जिस क्षेत्र को पानी की आवश्यकता है वहाँ पर पानी की आपूर्ति की जा सके। तो इस कमान क्षेत्र विकास कार्यक्रम के अंतर्गत बहते हुए जल की हानि को रोकने के लिए हमने देखा कि नालों को पक्का करना, भूमि विकास, समतलन, वारबंदी पद्धति और इन सभी को प्रभावी रूप से कार्यान्वित किया जाए ताकि हम बहते जल की कहीं पर लीकेज है, कहीं पर दीवार जो है वो टूट गई है, तो इस माध्यम से जो बहते जल की क्षति होती है या जो उसे नुकसान होता है उसे हम मार्ग में कम कर सकें। फिर नेक्स्ट है वृक्षारोपण और चारागाह, इन दोनों के विकास को प्राथमिकता दी जाए। फिर अगला है हाँ, जो गरीब किसान हैं उन गरीब किसानों को कृषि कार्य के लिए वित्तीय व संस्थागत सहायता देनी चाहिए। मतलब जैसे बैंक एक संस्था हो गई तो इस बैंक के माध्यम से अगर किसी गरीब किसान को उत्पादन के अलग अलग मतलब कृषि औज़ार या उपकरण लेने के लिए, उर्वरक लेने के लिए, कीटनाशकों के लिए या किसी भी प्रकार से वित्तीय सहायता की आवश्यकता है तो इस बैंक के माध्यम से ऋण प्रदान करके इन किसानों की सहायता जो है वो वित्तीय रूप से भी और संस्थागत रूप से सहायता करनी चाहिए। और इसके बाद ये है कि कृषि के अलावा हमने देखा था कि भूमि में लवणता की मात्रा अधिक होने से भू निम्नीकरण की समस्या देखने को मिली थी। तो अगला ये है कि कृषि के अलावा हम अन्य सेक्टरों का भी विकास करें, जिससे हम भूमि के उपजाऊपन को लगातार बढ़ाए रख सकें। अन्य सेक्टर जैसे कृषि सेवा केंद्र हो गए या अर्थव्यवस्था के जब हम विविध विविधीकरण की बात करते हैं तो गाँव के साथ साथ कृषि सेवा केंद्र और विपणन केंद्र, मंडी कस्बों के बीच में एक प्रकार्यात्मक संबंध जो है वो स्थापित होगा, जहाँ जब हम इस कृषि और इससे संबंधित क्रियाकलापों के अतिरिक्त अन्य सेक्टरों का भी विकास करेंगे तब। और इसके साथ ही अगला है कि जो जलाक्रांत या जल से बहुत अधिक जो प्रभावित भूमि है या लवणता से ग्रस्त भूमि है, इसके पुनरुद्धार के लिए भी प्रयास किया जाए। मतलब इनके आ, इस इन भूमि के उपजाऊपन के लिए और अलग जो है वो प्रयास किए जाएँ जिससे इनकी उपजाऊपन को बनाए रखा जा सके।